Hello friends and welcome to my YouTube channel Sweet Moment. I am here with the new part of Angel in Love. And friends, कल की जो वीडियो थी उसमें नेम को लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया था, तो मैं इजहान की जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी उसमें वो कन्फ्यूज़न क्लियर करने की कोशिश करूँगी। एंड फ्रेंड्स, आप लोग कह रहे थे कि मैं जिस कैरेक्टर का नेम ले रही हूँ उसके साथ मैं उसके पिक भी यूज़ करूँ। तो फ्रेंड्स, ऑथर ने विंग और वांगजी के अलावा किसी की भी पिक यूज़ नहीं की। तो गाइज आई डोंट नो कि मुझे किस कैरेक्टर के साथ किसकी पिक यूज़ करनी चाहिए। तो अगर आप लोग के पास कोई सजेशन हो तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। And guys, angel in love के part-6 में मैंने आपको बताया था कि विंग को अपना पास्ट याद आ गया था और वो लंजा को ढूंढना चाहता था। तो अगर आपने अभी तक एंजल इन लव के बाकी के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe this channel and like this video. And friends, आज की वीडियो में विंग और वांगजी दोनों जेलस होने वाले हैं। एंड फ्रेंड्स, विंग तो खुद से ही जेलस फील करने लगता है। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि विंग को खुद से ही जेलसी क्यों फील हो रही है तो वीडियो पूरी एंड तक देखें। तो फ्रेंड्स, स्टोरी स्टार्ट करते हैं। जब वांगजी विंग को ब्रेकफास्ट के लिए बुलाकर नीचे चला जाता है, उसके कुछ टाइम बाद विंग भी वहाँ जाता है और वो तीनों साथ में ब्रेकफास्ट करने लगते हैं। लैन सिचैन कहता है कि वांगजी, विंग, मेरा जो यहाँ पर वर्क था वो कंप्लीट हो चुका है। मुझे जो प्रॉपर्टी के पेपर चाहिए थे वो मिल चुके हैं और दो दिन बाद मेरी कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हैं, इसलिए हम आज ही वापस जाने वाले हैं। विंग ये बात सुनकर थोड़ा अनहैप्पी हो जाता है। वो यहाँ अभी थोड़ा और रुकना चाहता था क्योंकि उसे लंजा को ढूंढना था। वो लंजा से मिले बिना यहाँ से नहीं जाना चाहता था और उसे ये जगह बहुत पसंद भी थी क्योंकि उसकी और लंजा की सारी चाइल्डहुड की मेमोरीज यहीं हैं। और विंग के दिल में कहीं ना कहीं ये डर भी था कि लंजा को वो याद भी होगा या नहीं, या लंजा के बचपन के साथ साथ उसकी और विंग की यादें भी चली गई होंगी। पर विंग लैन सिचैन से कुछ नहीं कह पाता। पर तभी वांगजी कहता है कि ब्रदर आप जाइए, मैं और विंग अभी कुछ दिन और यहीं रहेंगे, क्योंकि वांगजी ने विंग के फेस से ये नोटिस कर लिया था कि विंग अभी यहाँ से नहीं जाना चाहता और वो बस हमेशा विंग को खुश देखना चाहता था। विंग और लैन सिचैन दोनों वांगजी की बात से थोड़ा सा सरप्राइज थे क्योंकि वो दोनों जानते थे कि वांगजी की इस प्लेस से बहुत बुरी मेमोरीज हैं और वो यहाँ कभी आना भी नहीं चाहता था, तो वो अब यहाँ रुकना क्यों चाहता है। पर लैन सिचैन कुछ नहीं कहता, बस वो वांगजी और विंग की तरफ देखकर स्माइल कर देता है। कुछ टाइम बाद लैन सिचैन वांगजी के पास जाता है और उससे पूछता है कि वांगजी, तुम यहाँ पर विंग की वजह से रुकना चाहते हो ना? वांगजी लैन सिचैन के क्वेश्चन का कोई रिप्लाई नहीं दे पाता। लैन सिचैन फिर वांगजी से कहता है कि वांगजी, तुम विंग के बारे में क्या सोचते हो?
वांग जी कहता है कि ब्रदर आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हैं, मैं विंग के बारे में कुछ नहीं सोचता। और वो ये कहकर अपना सर नीचे कर लेता है। लैन सिचेन कहता है कि वांग जी तुम अभी भी अपने पास्ट में ही जी रहे हो, मैं तुम्हें यहाँ इसलिए लाया था ताकि तुम पास्ट को भूलकर अपनी लाइफ में आगे बढ़ सको, लेकिन तुम पास्ट और प्रेजेंट को मिक्स कर रहे हो। वो दोनों अलग हैं, वो दोनों एक पर्सन नहीं है, ये तुम्हारा विंग नहीं है वांग जी। पर वांग जी कहता है कि नहीं ब्रदर, ये मेरा ही विंग है। हाँ, पहले मैं उसके नेम की वजह से उसकी केयर करता था और उसे हमेशा अपने साथ रखना चाहता था, पर ब्रदर अब मैं उससे प्यार करता हूँ, उसकी हमेशा केयर करना चाहता हूँ और हमेशा उसके साथ रहना चाहता हूँ। लैन सिचेन वांग जी की ये बात सुनकर फिर से स्माइल करने लगता है। वो सोचता है कि वांग जी मैं यही तो जानना चाहता था, मुझे पता था कि तुम विंग को पसंद करते हो, पर तुम कभी भी ये बात एक्सेप्ट नहीं करोगे। वांग जी ने लैन सिचेन को ये बात तो बता दी थी, बट उसके बाद उसे बहुत एम्बेरसमेंट हो रही थी और उसे बहुत शाय भी फील हो रहा था। लैन सिचेन कहता है कि वांग जी तुम्हें इतना शाय फील करने की क्या ज़रूरत है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ और मैं तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ कि तुम अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। पर वांग जी थोड़ा सैड दिखने लगता है। लैन सिचेन कहता है कि वांग जी तुम इतने सैड क्यों हो? वांग जी कहता है कि ब्रदर मैं तो विंग को पसंद करता हूँ, पर वो मुझे पसंद नहीं करता। लैन सिचेन कहता है कि वांग जी पर तुम ऐसा क्यों सोच रहे हो, क्या विंग ने तुम्हें मना कर दिया? वांग जी कहता है कि ब्रदर मैंने अभी विंग को कुछ नहीं कहा, पर मैं जानता हूँ वो मुझे पसंद नहीं करता। लैन सिचेन कहता है कि वांग जी तुम्हें एक बार विंग से बात करनी चाहिए। इसके बाद वो वहाँ से चला जाता है। तभी उसे विंग दिखता है और वो विंग को देखकर स्माइल करता है और उसके पास चला जाता है। लैन सिचेन विंग को थैंक्स बोलता है। विंग थोड़ा सा कंफ्यूज दिखता है। लैन सिचेन कहता है कि विंग तुम्हारी वजह से वांग जी अपने पास्ट को भूलकर आगे बढ़ पाया है। फिर वो अपनी एब्सेंस में विंग को वांग जी का ध्यान रखने के लिए कहता है। वो दोनों बात कर रहे होते हैं, तभी विंग की नज़र एक डोर पर जाती है जो बाहर से लॉक था। वो जब यहाँ आया था तब भी उसने ये रूम देखा था। विंग लैन सिचेन से पूछता है कि ये रूम लॉक क्यों है और इसमें ऐसा क्या है। लैन सिचेन कहता है कि विंग इसमें हमारी फैमिली की फ़ोटो है। विंग को याद आता है कि उसने इस घर में वांग जी के पेरेंट्स या उसके बचपन की एक भी फ़ोटो नहीं देखी। वो लैन सिचेन से पूछता है कि फ़ोटोज़ को रूम में क्यों रखा है और इस घर में आपके पेरेंट्स की कोई भी फ़ोटो क्यों नहीं है। लैन सिचेन कहता है कि विंग हमारे पेरेंट्स के एक्सीडेंट के बाद वांग जी उनकी फ़ोटो देखकर बहुत रोता था और उसे पैनिक अटैक भी आते थे, इसलिए मैंने हमारे पेरेंट्स की सारी मेमोरीज़ को इस रूम में रखकर लॉक कर दिया था और आज भी उनकी सारी मेमोरीज़ इसी रूम में है। फिर वो विंग से पूछते हैं कि विंग क्या तुम वांग जी के चाइल्डहुड के पिक्स देखना चाहते हो?
विंग हाँ कह देता है। लैंस चैन को विंग के फेस पर एक्साइटमेंट साफ नजर आ रही थी। वो विंग को उस रूम में लेकर जाते हैं और उसे वांगजी की चाइल्डहुड की पिक दिखाते हैं। विंग वो फोटो देखकर फ्रीज हो जाता है और एकदम से लंजा बोलता है। विंग ने लंजा का नाम बहुत धीरे लिया था, इसलिए लैंस चैन सुन नहीं पाता। विंग सोचता है कि वो जिस लंजा के बारे में जानना चाहता था, उसे ढूंढना चाहता था, वो इतने दिनों से उसी के साथ है। विंग की आंखों के सामने फ्लैशबैक भी चलने लगता है। उसे याद आने लगता है कि वो जब भी वांगजी से दूर जाता था तो वांगजी इस तरह रिएक्ट क्यों करता था, विंग को खुद से दूर क्यों नहीं जाने देना चाहता था। ये सब सोचने के बाद विंग को अपने हार्ट में हैप्पीनेस एंड सैडनेस एक साथ फील होने लगती है। विंग को हैप्पीनेस इसलिए फील हो रही थी क्योंकि उसका लंजा उसे अभी भी याद करता है, वो विंग को नहीं भूला, पर साथ में उसे सैडनेस इसलिए फील हो रही थी क्योंकि वांगजी अभी तक उसके साथ जो भी बिहेव कर रहा था और उसकी केयर कर रहा था वो उसके लिए नहीं बल्कि उस नाम के लिए थी। विंग को तो जैसे खुद से ही जेलसी फील होने लगती है कि वांगजी उसकी नहीं बल्कि अपने चाइल्डहुड के बेस्ट फ्रेंड की केयर करता है। पर विंग आज बहुत खुश था क्योंकि उसने अपने लंजा को ढूंढ लिया था। लैंस चैन नोटिस करता है कि विंग कहीं खोया हुआ है और उसकी बातें नहीं सुन रहा। वो विंग से कहता है कि विंग तुम क्या सोच रहे हो, पर विंग कुछ नहीं कहता और स्माइल करके वहाँ से जल्दी से चला जाता है। अब बस वो जल्द से जल्द लंजा से मिलना चाहता था और उसे बताना चाहता था कि वो उसका विंग है जिसे लंजा इतना मिस करता है और अब वो उसे छोड़कर कभी नहीं जाएगा और हमेशा उसके पास रहेगा। पर वो वांगजी के रूम के पास जाकर रुक जाता है और उसकी आंखों से आंसू निकलने लगते हैं। उसे अपने सीनियर एंजल की बात याद आ जाती है कि उसे ये टास्क कंप्लीट कर कर हेवन जाना है और फिर उसे अपनी ग्रैंड मदर की स्टोरी याद आ जाती है कि एक ह्यूमन के साथ अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करने के लिए वो हेवन को छोड़कर आ गई थी और एक फॉलन एंजल बन गई थी, लेकिन उनके पार्टनर की लाइफ हाफ हो गई थी। ये सोचते ही विंग के हार्ट में पेन होने लगता है। वो कभी भी लंजा की लाइफ हाफ नहीं कर सकता था। वो लंजा को अपनी आंखों के सामने मरते हुए नहीं देख सकता था। आज फर्स्ट टाइम विंग को अपने एंजल होने पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उसे इस बात पर गुस्सा आ रहा था कि वो एक ह्यूमन क्यों नहीं है। विंग सोचता है कि वो एक ऐसा एंजल है जो सबको खुश करता है, लेकिन वो दुनिया में जिसकी सबसे ज़्यादा केयर करता है उसे खुश नहीं कर सकता और ना ही कभी खुद उसके साथ हैप्पी रह सकता है। वांगजी अपने रूम के बाहर जा रहा होता है तभी वो विंग को देखता है जो उसके रूम के बाहर खड़ा होता है और उसकी आंखों से आंसू बह जा रहे थे।
वो विंग को हग कर लेता है और उससे पूछता है कि विंग तुम क्यों रो रहे हो, तुम्हें क्या हो गया है? पर विंग कुछ नहीं कहता। वांग जी को अब और टेंशन होने लगती है और वो विंग से कहता है कि विंग प्लीज़ इस तरह बिहेव मत करो, कुछ तो बोलो, मुझे तुम्हारी बहुत चिंता हो रही है। और वो उसे अपने रूम में ले जाता है और बेड पर बैठा देता है और उसे पानी देता है। पर अब विंग वांग जी को हग कर लेता है और उसे कहता है कि कुछ नहीं वांग जी, बस मुझे किसी अपने की याद आ रही थी। वांग जी कहता है कि विंग तो तुम उससे मिल लो। विंग कहता है कि ये पॉसिबल नहीं है। वांग जी को थोड़ी क्यूरोसिटी होती है और वो पूछता है कि विंग क्या तुम अपनी फैमिली को मिस कर रहे हो? विंग कहता है कि नहीं वांग जी, मेरी फैमिली में कोई नहीं है जिसे मैं मिस करूं। फ्रेंड्स, यहाँ वांग जी को जेलसी होने लगती है कि अगर फैमिली नहीं तो ऐसा कौन है जिसे विंग इतना मिस कर रहा है। और वो विंग से पूछता है कि तुम किसकी बात कर रहे हो? विंग भी वांग जी की जेलसी समझ जाता है और उसे थोड़ा सा टीज करते हुए कहता है कि वांग जी वो मेरे लिए सबसे बढ़कर है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, वो मेरी पूरी दुनिया है। एंड फ्रेंड्स, ये सुनने के बाद वांग जी के दिल का क्या हाल हुआ होगा ये सब तो आप समझ ही गए होंगे। वांग जी को बहुत पेन फील होता है कि विंग की लाइफ में कोई और है। एंड फ्रेंड्स, इस स्टोरी के नेक्स्ट पार्ट के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये स्टोरी इंटरेस्टिंग लगी हो तो please like this video and subscribe this channel. Bye bye.